आर्थिक तंगी से जूझ रही nagpur महानगर पालिका प्रशासन को जीएसटी अनुदान के माध्यम से थोड़ी राहत मिली है। अनुदान तिरानवे दशमलव पचास करोड़ रुपए से बढ़कर सौ दशमलव पाँच करोड़ रुपए हो गया। वहीं अप्रैल और मई महीने में अनुदान में जो कटौती की गई थी उसकी भी भरपाई राज्य सरकार की तरफ से कर दी गई है। ऐसे में आर्थिक तंगी कुछ हद तक दूर होने से मदद मिलेगी। nagpur मनपा को हर महीने जीएसटी अनुदान के तौर पर तिरानवे दशमलव पाँच करोड़ रुपए मिल रहे थे। मार्च तक मनपा की तिजोरी में अनुदान की पूरी राशि जमा हुई, लेकिन कोविड संक्रमण बढ़ते ही राज्य सरकार की आर्थिक स्थिति डामाडोल हो गई। परिणाम स्वरूप अप्रैल और मई में मनपा की जीएसटी अनुदान के तौर पर पचास-पचास करोड़ रुपए ही मिले। संबंधित महीने की बकाया तिरालीस दशमलव पाँच करोड़ रुपए की राशि भी चरणबद्ध तरीके से मनपा के खाते में जमा करा दी गई। जून से मनपा का जीएसटी अनुदान सात करोड़ रुपए बढ़कर सौ करोड़ रुपए सौ दशमलव पाँच करोड़ रुपए हो गया है। उक्त महीने से मनपा को नियमित तौर पर पूरा अनुदान मिलना शुरू हो गया। मनपा को हर महीने एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस करोड़ रुपए का खर्च आता है। इसमें वेतन, पेंशन, आस्थापना खर्च, बिजली, पानी व अन्य आवश्यक खर्च का समावेश है। संपत्ति कर, जल कर, नगर रचना शुल्क, बाजार शुल्क आदि से भी मनपा को कमाई होती है। ऐसे में मनपा की जो आर्थिक तंगी थी वह कुछ हद तक बेहतर हुई है। हालांकि मनपा पर ठेकेदारों की देनदारी अब भी दो सौ करोड़ रुपए के आसपास है। इसके अलावा कई और खर्च भी है जिसके लिए पैसे जुटाने के लिए मनपा को मशक्कत करनी पड़ रही है। स्थायी समिति अध्यक्ष पिंटू झलके ने बताया कि अप्रैल और मई में जीएसटी अनुदान में जैसे कटौती हुई वैसे लगातार फॉलोअप करता रहा। जो राशि कटी थी वह भी मिल गई। इतना ही नहीं, अनुदान राशि बढ़कर अब सौ दशमलव पाँच करोड़ रुपए हो गई। इससे मनपा की आर्थिक स्थिति थोड़ी बेहतर हो गई है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट, INBCN NEWS nagpur।